प्रदीश भाषपा कारी आले में भाषपा अल्प-संख्यक मोर्चा की काय समीति की बैठक कायोजन किया गया जिसकी अध्यक्षता अल्प-संख्यक मोर्चा के राश्ट्री अद्यक्स जमाद सिद्धकी ने की इस सबसर पर जमाद सिद्धकी ने जनता दर्बार से खास बाचुट करते वे कहा कि आने वाले समय में अलप संख्यक मोर्चा को सरकार उसंगठन दोनों में भागिदारी मिलेगी उन्होंने यह भी कहा कि के पास आए और उसकी रीती नीती को समझे उन्होंने आसवाशन दिया कि जो काबिल होगा उसे जभागीदारी भी मिलेगी सिद्धिकी ने विपक्ष पर निशानस आते वे कहा कि कॉंग्रेस और अखिलेश यादव से मीडिया और अलप संख्यक पूछे कि उन्होंने अब त कि अब समय आ गया है कि संपूर्ण अलप संख्यक समुदाय को सोच समझ का फैसला लेना चाहिए कि कौन उन्हें धोका दे रहा है और कौन उनका वास्तव में साथ दे रहा है इस बैठक के माध्यम से भाष्पा ने इस संदेश दिया है कि वे अलप संख्यक समुदाय को सरकार और संगठन में उच्छत प्रतिनिधित विदेनी के लिए प्रतिवद्ध है जो कि भाष्पा की समावेशी राजदीती के दिशा में एक महतोपून कदम है हम आंदर कुछ कमिया रही और किस परकार से हमें आगे जाना है जिस प्रकार से प्रदेश की जन्ता ने राज में हमें सरकार चलाने का मौका दिया है, केंद में भी मानिया प्रधार मंत्री जी को ये अन्डिये के नितुत में तीसरी वार प्रधार मंत्री बनाया है, हमें सरकारी ओजिनाओं को इस प्रकार से समाज के अंती मानिया पहुच सांप्ट के लिए काम करेंगे पीजेपी से दूरी बनाई है बले ही वो विपक्ष के एजेंडे की वजए से हो देखे राजीते में सब को अपनी पार्टे चुने का अधिकार होता है और कहीं न कहीं हम अलसंक्रिक और मुस्लिम समाज को समझाने में नाकाम रहे और इसका फाइदा जो देश को तोड़ने वाली ताकते हैं जो समाज को ब चाहता हूँ कि चिंता करने को है आशक्ता नहीं है भारती जंता पाटी सली आती कि सथ्का के माध्यम से सेवा करें हम ऊसी तरह के जिसे पहले सेवा करते थे योजिवाच слов पया पार केम से हम काम करेंगे मुद्स प्रका updated संस उनका में काम करें हैं और को बढ़ेंग में चन सवाल करते हैं कि अलप संक्यकों को प्रतिनिदत वह क्यों नहीं दिया जै लेकिन विपक्षी पार्टियों से कोई सवाल नहीं करते हैं इस पर क्या कहें एक अब महाराष पर आता हूं 27 तारीक को विधान परशद वहाँ पर मुस्लिम मुक्त हो जाएगा एक भी सदस विधान परशद का नहीं है जबकि इंडी एलाइंस को 100% लोगों ने ओटिंग किया लोकसभा के चुनाओं में इंडी एलाइंस ने महाराश्ट में कोई टिकेट नहीं दिया उत्तर प्रदेश में समाजवादी कहती है कि मुस्लमानों को पारटी है और अखलेस यादों जब लोकसभा चुनकर आए तो नैतिक रूफ से लोकसभा के अंदर आने के बाद जो नेता विपश्च का पत था उनके पास किसी मुसलमान को देना था लेकिन नहीं देंगे किसी ना किसी यादों को देंगे लेकिन जिस प्रकार से लोकों ने मुसलमानों को उप्योग किया है मुसलमानों को भरमित किया है हम मैं मुसलिम भायों से भी अपील करूँगा और सभी से अपील करूँगा कि सिर्फ हमसे सवाल क्यों होता है हमारे तो करीब भी आप काम आते हैं आते भी तो डर्डर के आते हैं खुल के करीब आईए आप भारती इंदा पार्टी के सी पार्टी है जो देश को जोड़ने का काम करती है बाकी जो पार्टी है ओडवें के के लिए देश को तोड़ने काम कर रहे यह सब्सक्राइब को पुछना चाहिए उत्तरब देश के मुसलमानों को अखलेश यादों से सब्सक्राइब कि तुम जब कुर्सी खाली के नेतावेपक्ष का तो किसी मुसलिम को क्यों नहीं मिला जब मुसलिम व्यादों की पार्टी है तो यह सवाल जरूर उसे पुछना चाहिए और मुझे लगता है कि देश का मुसलमान पुछेगा करें एक कि आने वाले निकट भावन में नसीफ राजया सहनवाल की देश में भी क्या हम देखेंगे की अल्व संख्यक समुदाय के लोगों को प्रतिनी देत्व मिलेगा नहीं अल्व संख्यक समुदाय को प्रतिनी है अब आप लोकसभा का जो चुना होगा अभी जो मानिय पदार मंत्री श्री इंडरेद मुदी जी का मंत्री मंदल मना उसमें पाच अल्व संख्यक मंत्री मंत्र तो यह जूट लोग फैला रहे कि अलसक्र को भागेदारी नहीं हाँ इस बात का कहीना की समाज में रोश भी है पर ऐसा कुछ नहीं है सरकारे जो बनती है उस समाज कल्याड के बनती है हमारा लक्ष समाज कल्याड है हमारा लक्ष अंतिम पंक्ति में खड़ा हुआ उसका कल्याड हो और अंतिम पंक्ति में मुस्लिम है यह मैं मानने को त्यार हूँ और उसका कल्याड जरूर होगा एक आखरी सवाल यह है कि मई के महीने में आपको पाकिस्तान से धंकी मिली थी ऐसी धंकियों को आप किस तरह लेते हैं वो अपना काम करें अपना काम करेंगे जिंदिगी और मौत अल्ला के हाथ में यह जमाल सिद्धिगी जी और इनका साफ तोर पर कहना है कि अल्प संख्यकों को घबराने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है प्रधान मंतरी नरेंदर मुदी जिस प्रकार से कहते हैं सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास वो उसको मानते भी है और केंदर सरकार की जो भी योजनाय चल रही है उनका लाब हर एक व्यक्ति तक और अंतिम व्यक्ति तक पहुँचा है और इसलिए जरूरी है कि आज अल्प संख्यक जितने भी लोग हैं सिर्फ मुसल्मान नहीं इसाई, जैन, सिक्व अन्य अल्प संख्यक संब्दाएं सब लोग भाजपापे विश्वास करें और विपक्ष के जहांसे में धोके में आएं सेहोगी कैमरमेन आजे के साथ उमंग माथूर जनता तरबार